यह कहानी है 1938 केरली नाम के एक आदमी की Hungarian RV और वो उस कंट्री का बेस्ट पिस्टल शूटर था जितनी भी नाशनल चैंपियंशिप्स हुई थी उस कंट्री में उसको वो जीट चुका था और सबको अल्मस्ट कंट्री में जो ऑलम्पिक्स होने वाले हैं उसमें गोल्ड मेडल केरली को ही मिलेगा और उसने सालों से ट्रेनिंग करी थी उसको एक ही सपना था एक ही फोकस था कि मुझे अपने इस हाथ को दुनिया का बेस्ट शूटिंग हैंड बनाना है पैस बनाना है पैस बनाना है और वो काम्याब हो गया उसने बना लिया बेस्ट शूटिंग में सिर्फ दो साल का फ़क्त नाइटीन थर्टी एट में एक आर्मी का ट्रेनिंग कैम चल रहा था च्योंकि वो आर्मी में था तो एक एक्सिडेंट हो गे उसके उसी हाथ में जिससे उसने गोल्ड मेडल जीतना था उसमें एक हैंड ग्रेनिट फट गए और वो हाथ चला गए जो उसका सपना था जो फोकस था सब खत्ब उसके पास दो रास्ते थे एक तो ये कि वो बाकी की पूरी जिंदगी रोता रहे और कहीं जा करके छुप जाए या अपना जो गोल्ड था जिस पे उसने फोकस किया हुआ तो उसको पकड़ करके रखिए तो उसने फोकस किया उसपे नहीं जो चला गया था जो उसके पास नहीं था उसने फोकस किया उसपे जो उसके पास था जो उसके पास था और क्या था उसके पास में एक लेफ आड़ एक ऐसा हाथ जिससे उन लिख तक नहीं सकता था एक महीने तक उसका हॉस्पिटल में इलाज चला, साथ के ले और सही एक महीने बाद और भी ट्रेनिंग शुरू करती है, इसाथ के ट्रेनिंग के एक साल बाद, मतलब के नाइन्टिंटिंटिनाइन में, वो वापिस आया नाशनल चैंपियंशिट हो रही थी, महीं पे हंगरी में और बागी भी बहुत सारे पिस्टोल शूटर्स थे बाद उन्होंने जहां करके उसको कंगराचुलेट किया आगी यार देखो, ये होता है जस्बा, ये होती है स्पोर्च्मेंट स्पिरिट कि इतना सब कुछ होने के बाद भी, तुम यहां पर आए हो हमको देखने के लिए और हमारा होसला बढ़ाने के लिए किसी को नहीं पता था कि वो एक साल से अपनी ट्रेनिंग कर रहा था लेफ्ट हैंड की और उसने जवाब दिया मैं यहां पर तुम्हारा होसला बढ़ाने में आया, तुम्हार सथ कॉम्पीट करने आया हूँ, तुमसे लड़ने आया हूँ, प्यार हो जो और कॉम्पेटिशन हुआ बाकी सब महाँ पर जितने भी लोग थे, वो कॉम्पीट कर रहे थे अपने बेस हैंड से यह कॉम्पीट कर रहा था अपने ओंली हैंड से ओंली हैंड से को जी था? इपनली हैंड के रहली चीट किया लेकिन वो यहां नहीं रुप गा उसका गोल फ्लियर था कि मुझे इस हाथ को इस country का नहीं, इस पूरी दुनिया का best shooting hand बनाना है उसने पना सारा focus उठा कर गे डाला 1940 पे जब Olympics होने वाले थे लेकिन 1940s के Olympics कैंचे जो हो गए World War की बेसे उसने अपना सारा focus उठा कर गे गार डाल दिया 1944 में जो Olympics होने वाले थे उसके उपर 1944 में जो Olympics होने वाले थे वो भी कैंचे दो गए World War की बेसे फिर सई कैंचे उसने अपना सारा focus उठा कर गे डाल दिया 1948 की Olympics के 1938 में उसकी एज थी 28 साल 1948 में उसकी एज हो चुपी थी 38 इयर्स और जो यंगर जो प्लेयर्स आते हैं निकल करके उचसे कॉंपीट करना मुश्किल होता चला जाता है लेकिद मुश्किल नाम का ये वर्ड थाई दी उसकी डिक्सरी में गाया वो गाया पुरे वर्ड ये बेस्ट सूटर आयो थाउए थे जो अपने बेस अंट आट चरु कंपीट कर रह था है और कौन जी था लेकिन वो तप भी नहीं रुटा 1952 Olympics दुबारा कॉंपीट थिया उसमें और इस बार गोल्ड मेडल कॉं जी था गहर लीड चार साल बार दुबारा से और पूरी की पूरी हिस्ट्री को बदल करके रख दिया Olympics की इस पर्टिक्लर कॉंपीटिशन में उससे पहले किसी भी एट्डीप ने लगातार दो गोल्ड मेडल्स नहीं चीड़े अब किसी भी लूजर के पास चले जाओ उसके पास लिस्ट होगी पहानों की कि मैं इस वज़े से फेल हुआ अपनी लाइफ में इस वज़े से मैं कुछ नहीं कर पाया बहुत नबी लिस्ट है उसी तरफ विनर के पास चले जाओ उसके पास में हजार वजे होगी वो ना करने की जो वो करना चाहता है सिर्फ एक वजे होगी वो करने की जो वो करना चाहता है और वो कर जाएगा करने की जो वो करने की जो वो करना चाहता है करने की जो वो करने की जो करना चाहता है